हेलो गाई इस तो के सो अप सारे वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल सो गाई यहाँ पर देख सकते आप आज के इस वीडियो के अंदर हमने सिमेंट का होल किया है और साइट से देख सकते आप काफी सारी आपर पटाके रखे है तो आज हम क्या करेंगे इन सभी पटा सिमेंट के होल का क्या हाल होता है तो चलिए वीडियो को शुरु करते हैं गयच सबसे पहले टेस्ट करते हैं इस वाले फोटो फ्लेश को तो देखते हैं यह कैसा यहाँ पर जलता है आई देख सकते हैं काफी जबर्दस तरीके से जल रहा है खतम हो गया है लेकिन काफी जबर्दस तरीके से जला है देख सकते हैं अप अंदर की तरफ अब जलते हैं इस वाले बड़े वाले आनार को यहाँ पर देख सकते हैं अगा झाल भी देखते हैं अंदर कैसा नाजरा होता है यहायआ पर देख सकते हैं और जलते इस वाले जाइंट के अनार को यहाँ पर देख सकते हैं जबदस तरीके से जला है तो महों का कि चोटे वाले अनार को टेस्ट करते हैं, देखते हैं यह कैसा यहाँ पर जलता है, यह भी काफी जबरदस तरीके से जला है, अब जलते हैं इस वाले यहाँ पर चकरी को, ग्रीन चकरी है, देखते हैं कैसी जलती है, कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि एलिफंट ब्रैंड की चोटी वाली चक्कर को जलाते हैं गुम रही है अंदर अल्राइट गया इस तो काफी जबर्दस तरीके से अंदर घूमी थी यह चक्कर अब जलाते हैं इस वाल टिम्टिम के चटर पटर को देखते हैं यह कैसी यहाँ पर जलती है इस इतना कुछ खास नहीं देखने को मिला नॉर्मल चटर पटर को चला कर देखते हैं यह काफी जबर्दस तरीके से जली है रेड़ वाली बटरफ्लाई को टेश्ट करते हैं देखते हैं यह कैसा यहाँ पर जलता है इतना कुछ खास नहीं जला अब जलते हैं इस वाली कलर चेंजिंग बटरफ्लाई लाइक मिसाइल टाइप है तो देखते हैं इसे भी टेश्ट करके इतना कुछ खास नहीं अब जलते हैं इस वाले वेडवेल के साइलेंट अनार को देखते हैं यह कैसा जलता है लग गई है आग डाल दिया है अंदर काफी मस तरीके से जला है अब जलते है इस वाले नॉर्मल लक्षमी बम को तो इसका हमने लक्षमी माताजी का कवर हटा दिया है खाफी जबरदस तरीके से जला है अब जलते हैं इस वाले गोल्डन लक्षमी को तो इसका भी हमने लक्षमी माताजी का कवर हटा दिया है देख सकते आप तो देखते हैं इसे भी टेस्ट करके अब जलते हैं इसको भी उल्टा रखेंगे आज लग गई है आग भाई जी आपर देख सकते हैं ये उल्टा गया था नीचे वाल वाला पटा गया तो पुटा नहीं लेकिन यहापर देख सकते हैं ये नीचे आ गया है अब जलते इस वाले रॉकेट को देखते हैं ये कैसा होल के अंदर जलता है वाइस काफी जबरदस्तर के से रॉकेट जला है अंदर अब जलते इस वाले लड़ी को देखते हैं ये कैसी आपर जलती है काफ़ी जबरदस तरी किसे लड़ भी आपर जली है अंदर की तरफ देख सकते हैं पूरा धुआ और होल पूरा काला हो चुका है अब जलते हैं इस वाले सबसे छोटे वाले सुतली बम को देखते हैं यह कैसा जलता है अल्राइट गाइस तो अंदर के पूरे कागज की टुकड़े बाहर निकाल दिये है इसने यहाँ पर देख सकते हैं आप काफ़ी जबरदस साउंड था इसका अब जलते हैं इस वाले एटम बम को यहाँ पर देखते हैं यह क्या हाल करता है इस होल का लग गई है आग काफ़ी मतलब काफ़ी जबरदस धमाका हुआ है और होल का हल देख सकते हैं अभी भी ठीक है अब जलते इस वाले सद्दाम के सूतली बम को देखते हैं यह कितना यहाँ पर धमाका करता है इसका भी काफी जबर्दस धमा का हुआ है और सूतली बम देख सकते हैं यहाँ पर आकर गिरा है अंदर की सूतली और होल का हाल देख सकते हैं काफी भयानक तरीकिसे इसका साउन था अब जलते इस वाले सबसे बड़े वाले यहाँ पर टाइगर के सूतलिबम को देखते हैं इससे होल का क्या हाल होता है गाइज काफी जबरदस धमा का हुआ है अब यहोल का देखते हैं गाइज होल को अभी भी कुछ नहीं हुआ देख सकते हैं आप अब जलते हैं इस वाले वेनम के सूतली बम को काफी जबरदस साउन निकलता है इसका भी तो देखते हैं होल काखीर क्या हाल होता है इससे ये इतना कुछ खास नहीं जला यहाँ पर आकर गिरा है उपर की सूतली और होल का हाल अभी भी सही सलमत है गाइज लाश्ट में जलाते हैं इस वाले यहाँ पर थंडर के सूतली बम को काफी ज्यादा यहाँ पर इसका धमाका होता है होल अभी भी सही सलामत है यहाँ पर देख सकते हैं तो लाश्ट वाला सुतलिवम टेस्ट करते हैं देखते हैं इसका कितना धमाका देखने को मिलता है गाईज इसका काफी मतलब काफी जोर से धमाका हुआ है पूरे कान यहाँ पर हिल चुके है और यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर देख सकते हैं होल को क्रेक आ चुका है थोड़ा सा ही नॉर्मल सा होल को क्रेक आ चुका है लेकिन सिमेंट में इतनी पावर होती है कि इस होल का सबी पटाके फोड कर भी देखे फिर भी कुछ बिगडा नहीं तो भाई आज के इस वीडियो गंदर हमारे पास इतने पटाके थे जिनको हमने इस सिमेंट के होल में टेस्ट किया अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो लाइक जरूर से कर देना आगे भी इसे इंट्रेस्टिंग धामकेदार वीडियो आने वाली है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना तो मैं मिलता उसकी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत